मुंबई बैठियां कई आदाकारा ने जित्थे किसानी अंदोलन दे मुडले दिना ची आपने पड़काऊ ब्याना नाल इस अंदोलन नूं हर पास्योट आलान दी कोशिश कीती है उत्थे ही बाली बुड़ दे बहुते कलाकार खेती कनूना दे वरोज बिंडे इस अंदोलन दे हकच भी नितरे ने कल चंडीगर दे सेक्टर स्ताराज लोडी दी आगच खेती कनूना दियां कापियां साडन लई करवाए गये प्रोग्राम च चंडीगर दी वसनीक ते वाली बुड़ दी चर्चद अदाकारा गुल्पनाग ने भी आपनी हाजरी दर्ज करवाई ते खेती कनूना दे लोकां दे वड़े हजूम नू संबोधन कर दियां कि इंदर दे इना तिनों खेती कनूना दे वरोज आपनी आवाज बुलंद किती मीडिया नू संबोधन कर दियां गुल्पनाग ने की किहा उस दी पूरी तक्रीप तो हनू सुनाओ ने यां ने अल्रेडी पब्लिक ली पुजिशन्स लितियां हुई या ने ए फार्म बिल्स नो सपोर्ट करके ते सब तो दुख्दी गाल ए है कि उस कमीटी विच एहो जे एक वी इंसान दी जगा नहीं है जिड़े फार्मर दे इंट्रेस्ट नो लेके पुटेस कर रहे ने जिड़े इरादे बहुत नेक ते चंगे से गे पर एथ की ता इरादा ही थोड़ा जा समझ ये नहीं आ रहे है क्योंकि जड़े चार लोग कमिटी चने ओचारों पब्लिक ली फार्म एतिन फार्म लॉज नो उरिजिनल पुजिशन्स सपोर्ट कर देने इस ते में कोई ब्यान नी देना चौंधी कि ये सरकारी लोग है या नहीं पर इना कहना मेरे हिसाब ना सफिशन्ट है कि इस चारों लोग का ने मैं किसे दा कलने आदा नौ नहीं लेना चौंधी बहुत सीनियर लोग ने अपने अपने प्राप्तियां ने अडड़ फील्ड पर उस सारे प्रो फार्म बिल्ज ने ते मसला एए कि कोई वी लेजिसलेशन जे एनने जादा तादाच जड़े लोग इस देश रहने उननों इंपक्ट कर दी है ते उनना चार्चा करने जरूरी है ते उस कमेटी विच एहो जे रेप्रेजेंटेशन देनी बहुत जरूरी है जड़ी किसान ना दे पॉइंट न पॉइंटियोड e aam कि जड़े चार लोक इस कमेटी दे हिसान ने उसफार कर देन। कि अधिया जारी है ना ते लेकिन कि अधिया मोट हो चुगे कि सरकार तो असर बाएगे ना तभी देखू जी लोग तन तर चरहने या असर ता पहना चाहिए था ते जम्मे में पहला किया से कजब मोथे अधिया जारी है यह ज़ना मुद्दा है एक किसानी तो कि थे जादा बहुत जादा वड़ा है किसानी तक है बहुत भी वड़ा मुद्दा है अपने आप जो के 60% तो भी जादा सड़ी जड़ी population है और किसान नी तू बिलॉंग कर दी है ते किसान परिवार तो है पर जड़ी पूरी देश दी population है ओ भी इस मसले नल impact है क्योंकि इस मसले तो पंज बहुत जुरूरी सवाल खड़े हुने अपने सारे आदे सामने एक कि और नाले समेच इस तरीके नाल कनून बनाए जानगे कि जिना उते कनून लागू करने है ओ उननाल गलबात ना किती जावे प्रॉपर रीडिंग्स ना होन पार्लियमेंट प्रॉपर डिसकस्शन ना होन ते फिर वोईस वोट ते पास कर देते जानगे क्या इस तरीके नाल और नाले समेच कनून बननागे दूज्जा रिफॉर्म चाही देने पहला भी रिफॉर्म दा एकॉनमी नो बहुत फैदा होया जिद रिबलाइजेशन होई सी ते और नाले समेच भी रिफॉर्म दी लोड़ पैंड गिया लेबर रिफॉर्म एग्रिक प्रेशर गुरूप दा की माईने रह गया डिमॉक्रसी विच प्रेशर गुरूप एक प्रेशर कुकर दी सीटी वंगू ओपरेट कर दा है जिदे कोई इशनो लेके जे कोई गुरूप आफ पीपल खोश नहीं है गात के ओ अपने पॉइंट अगे रख सक देने पर जे तुसी वो प्रेशर गुरूप बदनाम करके उन्हानों कहके बई ए तक किसे दी चाल है कि बई ए आने जे तुसी इन्हानों नजर अन्दाज कर दोंगे फिर प्रेशर गुरूप ता रहेंगे ही नी ति लास्ट सब तुऑ इंपोर्टन्ट कि किस तरीकिया नाल आसी एक एक सॉसाइटी समबाद कर देया किस तरीकिया नाल आ पॉबलिक डिसकूर्स कंड़क्ट कर देया देखो जी डिमॉक्रसी इच डिसेंटता होगी होई ति डिसेंट किसे न हूँ पसंद नहीं मेरा डिमोक्राशी नाद बरदाश्ट करनी पहोगी ते हर बार जे डिसेंट होगा अपा लोका नो एंटी-नैशनल, अर्बन नेकसल, माओवादी, नकसल वादी, खालिस्तानी, अतवादी, वक्षवादी कहे के बदराम करांगे, एंके में चलेगा तो ए पांजी जड़े सिगनल्स में इस तरीक इस मुद्दे तो मिल देने ओं मिन्दू लगदा है बहुत बड़े सवाल खड़े कर दें अपने सारियां दे सामने ते चाहे तुसी जर्नलिस्ट हो चाहे किसानी परिवात जोड़े हो सानू सारियां नो मजबूर कर दें पंज सवाल सोचन ते कि क्या ओनाले समेच इस तरीके इनाल राजनीती किती जाओगी इस सवाल मैं चौनियां के जड़े भी लोग देख रेने इना बारे जरूर सोचन देखे पिछले सेंसेस के अनुसार दस करोड महिलाएं डायरेक्टली किसानी से जुड़ी हुई है शायद कोई ऐसा वेवसाय नहीं है जहां पर महिलाएं और पुरुषकंदे से कंदा मिलाकर साथ काम करते हैं जब किसान खेती करता है तो वो अकिला नहीं करता उसके बीवे बच्चे उसके साथ करते हैं उसके सहयोगी हैं उसके इक्वल पार्टनर्स हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी को यहां पर लाया गया है या किसी को यहां पर रखा गया है आप यहां पर देख रहे हैं यह एक अर्बन पोटेस्ट है यहां पर किसी को लाया नहीं गया, यहां पर इतनी ही लेडीज हैं जितने जेंट्स हैं तो मेरा नहीं मानना कि यह किसी को यहां पर जबरदस्ती रखा गया है या लाया गया है, आक्यूरिट है गुल जेस्ते के कमेटी नू नामनन्दा जड़ा फैसला जथे बनी हो लो कितागा है तो अनु लगता है कि यह जुडिश्री नू भी नामनन्दा वाली गला है कि यह जुडिश्री ता जड़ा ओर उस नू भी जड़ा आसी दरकनार कर रही है देखो जी, Honorable Supreme Court ते Honorable Judiciary अजुडिश्री अजुडिकेट करें Constitutional Matters ते कि यह जड़ा 7th schedule ते legislation पास किती है Center ने, State Subject ते उजी Constitutionality की हैगी जड़ी पंजाब सरकार ने प्ली इंप्लीड किती है existing preach उस ते हले कोई फैसला सुलाया नहीं गया क्योंकि अजुडिकेशन जुडिश्री दा प्राइमरी रोल होंदा है पर हुन जमें असी देखनों मिल रहे है कि जुडिश्री पुलिटिकल रेजिलूशन कर रहे है देखो जी, Lawmaking ता पुलिटिकल एग्जेक्टिव दा कम है जे उस Law नाल कोई दिक्कत है और भी पुलिटिकल एग्जेक्टिव नहीं हल करनी है ते कमता एग्जेक्टिव दा है जे जुडिश्री एग्जेक्टिव नूँ थोड़ा जा सपोर्ट कर रही है कि उनानों किस तरीके नाल इस मैस्चो कड़ी है और अधगल है पर मेन फंक्शन दा जुडिश्री दा जुडिकेशन है ते इस मसले जुडिकेशन दा हले कोई नहीं होई नहीं कि लाग दा कमेटी बनन तो बाद होना मसले दा हल कि में होएगा क्योंकि 15 तरीक नों फेर मीटिंग है लेकिन सरकार देवलो पहला भी यहीं आया कि पहला भी विचार चर्चा चल रही थी कमेटी भी किसान कह रहे ने कि साठे पक्ष दी नहीं है सारे प्रो फार्म बिल्स नहीं है किसान जे कह रहे ने कि कमेटी उना दे उन्हादे पकच नी है कि ते ओ कोई गल्त गल नहीं कह रहे चारों लोग जिड़े इस कमिटी मेंबर्स ने ओ चारों ने प्रो फार्म बिल पुजिशन्स लिती है हुई है ने रीसेंट पास्च दुजी गल एक है कि शैद ओनाले समेच ओनुरिबल कोट कोई होर इंटर्वेंशन करनगे पर क्या ओनुरिबल कोट जो में न्यूज रपोर्ट आने ते जिड़े पॉनिसी मेकर्स हैं ते जिड़े लीगल लूमिनरीज हैं लीगल लूमिनरीज दा ब्यान है ते अकबारां च अमेच जुडिशरी, एक्जेक्टिव, नाल जे बत्तब रण मिलके कम करूगी फिर सेपरेशन और पावर के में होगी जिड़ी अपनी डिमोक्रसी दी में कॉर्नर स्टोन है जिरा अपनी डिमोक्रसी दा डॉक्ट्रिन ऑफ पित अन सबस्टिंस है पित अन सबस्टिंस एक इदाहालता पुलिटिकल एक्जेक्टिव नो ही कडना पेड़ा है